हेलो स्टूडेंट, मैं शिवानी सोलन आपका वेलकम करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल SSC bullet पर। आज हम इस क्लास के अंदर अगेन क्लोज टेस्ट करने वाले हैं। क्लोज टेस्ट की मैं बात करूँ बच्चों तो क्लोज टेस्ट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके हर वनडे एग्जाम्स के अंदर ज़रूर पूछा जाता है। अगर हम क्लोज टेस्ट की बच्चों बात करते हैं तो क्लोज टेस्ट के अंदर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, वो क्या है कि जिन स्टूडेंट्स ने पहले क्लासेस ले रखी होंगी उन स्टूडेंट को पता होगा कि मैंने आप बच्चों को पहले भी बहुत बार बताया है कि क्लोज टेस्ट जो होता है एक ब्लैंक फॉर्म में एक इनकम्प्लीट पैराग्राफ होता है, और जो पैराग्राफ आपका इनकम्प्लीट है, यानी कि जो पैराग्राफ आपका इनकम्प्लीट होता है उस इनकम्प्लीट पैराग्राफ को आपको कंप्लीट करना होता है। कंप्लीट करने के लिए आपको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, पहली ग्रामर और दूसरी वोकैब। इन दोनों को आप यूज करके, ग्रामर एंड वोकैब, इन दोनों को आप यूज कर कर इन दोनों को आप यूज कर कर उस इनकम्प्लीट पैराग्राफ को कंप्लीट करते हैं, उस आधे अधूरे पैराग्राफ को आप पूरा करते हैं। किस तरह से करेंगे आज अगेन हम क्वेश्चंस के साथ करेंगे इस क्लास के अंदर। सीजीएल मेंस का है 2017 का पैराग्राफ आपका। अगर हम बात करें यहाँ पर चीजों में कभी-कभी चीजें क्लियर नहीं होती, सर्टेन नहीं है, तो यानी कि अनिश्चित चीजों की बात की जा रही है। Revival of Naini lake, a water body in the middle of model town in North Delhi due to dash in the opinions of resident and local bodies regarding its, क्या है कि वो किस कारण हुई है, उसमें सभी के अपने अपने व्यूज हैं, जो वहां के रहने वाले लोग हैं, लोकल बॉडीज हैं, ठीक है। अब यहाँ पर या, क्या हो रहे हैं, वो जो हो रहा है उसको लेकर प्रोटेस्ट किया जा रहा है, ऑब्जेक्शंस किया जा रहा है। एंड फ्यूड्स की बात करें तो फ्यूड्स का मतलब होता है जब झगड़े होते हैं, तो झगड़े हो रहे हैं या लोग ऑब्जेक्शन कर रहे हैं या ओपिनियन में क्या है डिफरेंसेस। तो यानी कि जब हम ओपिनियन की बात करेंगे, वहां पर रहने वाले लोगों की बात करेंगे, तो वहां पर रहने वाले लोगों के जो ओपिनियन होंगे, विचार होंगे, उनमें कहीं ना कहीं क्या है, फर्क है, मतभेद है। और जहां मतभेद होगा यानी कि हम क्या यूज करेंगे, डिफरेंसेस का यूज करेंगे, हम ऑब्जेक्शंस, प्रोटेस्टर्स एंड फ्यूड्स का यूज नहीं करेंगे। इसका मतलब होता है झगड़े, इसका मतलब होता है झगड़े, ठीक है। तो यानी कि हम बात करेंगे किसकी, दैट इज डिफरेंसेस, उनके ओपिनियंस में क्या है, डिफरेंसेस हैं। नेक्स्ट आते हैं, आफ्टर दैट अगर हम बात करें तो उसने बोला है कि जो क्या होता है कि जब ये लेक्स वगैरह होती हैं, इनके अंदर क्या आता है कि आपने बहुत बार देखा होगा कीचड़ वगैरह, ठीक है, मलबा वगैरह सब मिल जाता है, मिक्सअप हो जाता है। तो उस केस को लेकर हम बात कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं एंड डैश, अब वहां पर जो लोगों के ओपिनियन में डिफरेंसेस आ रहा है रिगार्डिंग किस चीज को, उसके कीचड़ को लेकर, तो कहीं ना कहीं वो क्या कर रहा है, उसको मॉडरेशन की बात कर रहा है, रिजोल्यूशन की बात कर रहा है, या फिर ब्यूटिफिकेशन की बात कर रहा है। तो कहीं ना कहीं उसके किस चीज़ के रिगार्डिंग कहीं ना कहीं उसकी जो ब्यूटी है उसकी बात की जा रही है, तो that is beautification is the correct one, beautification is the correct one. चल नेक्स्ट आते हैं। आफ्टर दैट उसने बोला कि while the corporation claimed that, जबकि कॉर्पोरेशन ने इस चीज को क्लेम किया है कि that the lake dash for years and several attempts by them to initiate a drive to desilt it, कि कहीं ना कहीं क्लेम किया गया है जो लेक है फॉर ईयर्स। अब फॉर ईयर्स का मतलब हो गया हम बात कर रहे हैं किसकी, एक ऐसे केस की जो टाइम के साथ इन प्रोग्रेस है, और जब भी आप टाइम की बात करेंगे और टाइम के साथ हम यूज कभी नहीं करते इज, इज, और हम यहाँ पर वो अपने आप तो लेक्स हो रही नहीं, हो नहीं रही है, तो हो नहीं रही है अपने आप, तो हम वहां पर हैज का यूज नहीं करेंगे, because has और हैव के साथ क्या लगाना पड़ेगा, बीन, क्योंकि जब भी सेंटेंस पैसिव वॉइस में होता है, जब भी सेंटेंस पैसिव वॉइस में होता है तो वहां पर आप हैज और हैव के साथ बीन लगाएंगे, और उसी के बेसिस आपका आंसर ऑप्शन क्या आ जाएगा, थर्ड। क्या आ जाएगा बच्चों, third. Third is the correct one. चलेगा नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट की बात करें बच्चों, अब आफ्टर दैट उसने बोला कि because of, ऐसा क्यों हो रहा है, it was halted because of lack of funds और dash from locals residents alleged. कहीं ना कहीं ऐसा क्यों हो रहा है, उसका रीजन क्या है, कमी है फंड्स की, कमी है फंड्स की, और उसके साथ साथ किस चीज़ की कमी है, उसके साथ साथ किस चीज़ की कमी है, तो उसके साथ साथ कहीं ना कहीं कमी जो है उसमें विरोध वगैरह की भी कमी है। जो लोकल लोग वहाँ के रेजिडेंट लोग हैं, जो वहाँ के रहने वाले हैं, वो उस चीज़ का विरोध नहीं करते, और उसी के लिए हम यूज़ करेंगे that is applause, activation and assault. Assault का मतलब होता है आपने जब किसी पर भी आप क्या करते हो, हमला करते हो, किसी पे भी क्या करते हो, हमला करते हो, दैट इज असॉल्ट. असॉल्ट का मतलब होता है जब आप किसी भी पर्सन पे क्या कर रहे हो, हमला करने का काम कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं।
आफ्टर दैट उसने बोला है कि that it is, that it is dash fresh water lake. Lake कितनी है? एक। लेक कितनी है बच्चों? एक। और जब भी आप एक की बात करते हैं तो वहां पे यूज होता है आर्टिकल ए और एन। आर्टिकल ए और एन का मतलब वन होता है। सम का यूज होता है जब आप काउंटेबल प्लूरल की बात करते हैं, ठीक है। तो यहां पर जब एक की बात करेंगे तो सिंगुलर के लिए आप एक के लिए यूज करेंगे article a. So you can easily eliminate remaining three options. तो आंसर ऑप्शन क्या आ जाएगा यहाँ पे? A. It is a fresh lake and is free from silt, ठीक है। And only and only a water treatment plant will be enough to resolve the problem. चलेगा, नेक्स्ट आते हैं। Packing is one of those chores that seems that simple, but it is a skill that most of the humanity. Packing एक ऐसा काम है जो लगता तो बहुत सिंपल है, ठीक है, मतलब लगता बहुत सिंपल है, ऐसा लोगों का क्या है, क्लेवरली होता है, जो चालाक होते हैं स्पेशली एंड डिसीटफुली, जब छल कपट की बात की जाती है तो वहां पर यूज होता है डिसीट वर्ड, जिसको डिसीव भी बोलते हैं, किसी को धोखा देना, किसी के साथ छल करना, कपट करना। और ऐसा लोगों को क्या है, लगता है कि वो बहुत ही साधारण सा, बहुत ही आसान सा काम है, तो ऐसा लोगों का भ्रम है, ऐसा लोगों का क्या है, भ्रम है, मिसअंडरस्टैंडिंग है। तो यानी कि कहीं ना कहीं आंसर ऑप्शन क्या आ जाएगा, फर्स्ट। जब आपको कोई भी चीज़ क्या होती है, भ्रम में होते हो, कहीं ना कहीं धोखे में होते हो आप कि ऐसा बहुत आसान है, हम कर सकते। बहुत सारे बच्चों को, जो बच्चे तैयारी नहीं करते, उनको ऐसा लगता है कि सीजीएल निकालना बहुत आसान है, लेकिन जब आप एक्चुअल में बैटल फील्ड में आओगे तो आपको एग्जैक्टली पिक्चर क्लियर होगी किसको करना मुश्किल है, बट ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है। थोड़ा सा हार्ड थोड़ा सा आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा अगर आपको अपने टारगेट को अचीव, और वो टारगेट ही क्या जहां मेहनत ही ना हो, तो बिना मेहनत के अगर आप टारगेट अचीव कर रहे हो तो मज़ा भी नहीं आता, ठीक है। तो मेहनत के साथ जब हम टारगेट को अचीव करते हैं तो मज़ा भी आता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, that most of the humanity dash, that most of the humanity dash. अब यहाँ पर देखो बच्चों क्या आएगा, that most of the humanity dash. अब यहाँ पर आप बच्चे ध्यान रखेंगे, do have, does have, don't have या डजंट हैव। हम जानते हैं कि सेंटेंस जब भी प्रेजेंट इंडेफिनिट होता है, जब भी हम बात करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट की, तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में हम अफर्मेटिव सेंटेंस में डू और डज का यूज दो ही केस में करते हैं, या नेगेटिव हो या फिर इंटेरोगेटिव हो। पॉजिटिव में डू और डज का यूज नहीं होता। अब बचता है डोंट हैव या doesn't have. Most of humanity, यानी कि हम बात कर रहे हैं सिंगुलर की, और सिंगुलर के साथ हम डू का यूज नहीं कर सकते बिकॉज डू जो है वो आपकी प्लूरल वर्ब है। डू कैसी वर्ब है? प्लूरल, और हम कभी भी प्लूरल वर्ब का यूज नहीं करेंगे सिंगुलर के साथ। हम यहाँ पर यूज करेंगे सिंगुलर, दैट इज डजंट। क्या लिखेंगे हम? डजंट हैव। क्या लिखेंगे बच्चों यहाँ पे? Doesn't have. नेक्स्ट आते हैं। आफ्टर दैट उसने बोला है कि जो इवन सीजन ट्रेवलर्स हैं end up carrying a dash, कहीं ना कहीं उन्होंने भी क्या करा है, कैरी करना बंद कर दिया है। किस तरह के स्टफ को जो इरिटेट करे, इल्यूमिनेट करे, बाजलिंग करे, that is mind boggling. Mind boggling is the correct one. Next point की बच्चों बात करें तो यहाँ पे heavy bags dash be back breaking and frustrating. तो जो हैवी बैग्स हैं वो क्या होंगे? Dash be back, dash be back breaking and frustrating. तो जहां पर भी आप वापस करने की बात की जा सकती है तो वहां पर हम मस्ट का यूज करते हैं जब हमें बिल्कुल क्लियर है कि होगा ही होगा। शुड का यूज हम बच्चों वहां करते हैं जब भी हम बात करते हैं एडवाइस देने की, लिस्ट की बात करते हैं, तो यहाँ पर हमें क्लियर है कि बचता क्या, दैट इज कैन. क्या यूज होगा? कैन। नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट की बात करें बच्चों तो नेक्स्ट में देखो पॉइंट क्या आता है कि packing dash is a test of planning skills. Packing जो है वो एक कहीं ना कहीं एक टेस्ट है प्लानिंग स्किल्स का। अब ये प्लानिंग स्किल्स का टेस्ट है तो कहीं ना कहीं जब टेस्ट की बात की जाएगी तो जो टेस्ट होगा वो एक स्ट्रेटेजी के साथ किया जाएगा। किसके साथ किया जाएगा? स्ट्रेटेजी के साथ किया जाएगा, और स्ट्रेटेजी के साथ किया जाएगा तो आपका आंसर ऑप्शन क्या बनेगा? That is fourth. Fourth is the correct one. Next आते हैं। आफ्टर दैट उसने बोला है कि an indicative of one's ability to, कहीं ना कहीं एक पर्सन की एक एबिलिटी है टू डैश वंस लाइफ। वो क्या करता है? डिटेक्ट करता है, रिफ्लेक्ट करता है, ऑर्गेनाइज करता है या इंटरप्रिटेट करता है। तो यहाँ पर आप बच्चे ध्यान रखेंगे, जब भी हम बात करते हैं किसी की एबिलिटी को उसकी लाइफ के अंदर, किसी की एबिलिटी को उसकी लाइफ के अंदर, तो वो क्या करेगा? ऑर्गेनाइज करने का काम करेगा। क्या करेगा? ऑर्गेनाइज करने का काम करेगा। That is organise is the correct one. Next आते हैं। नेक्स्ट की बात करें बच्चों तो आफ्टर दैट उसने बोला the simplest way to pack smart is to, जो सिंपलेस्ट वे है किस चीज का, Pack smart is to dash a medium sized bag. तो सेलेक्ट करना, इन्वेस्ट करना, गो या फिर लुक। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर बात करें कि आपने अगर चाहते हो किसी भी चीज़ को बहुत आसानी से पैक करना, ठीक है, तो उसका स्मार्ट क्या होगा, सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा एक मीडियम साइज्ड बैग, तभी आप उसको स्मार्टली चीज़ों को कर सकते हो। तो उसके लिए आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा एक मीडियम साइज बैग, ताकि आप आसानी से उसको क्या कर सको, डिजाइन पैक कर सको। एंड आफ्टर दैट उसने बोला कि, uh, so you are not tempted to dash more stuff at the last minute. तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी बहुत ज़्यादा स्टफ की लास्ट मिनट पर। Squeeze in, pushing in, spreading on या पुटिंग इन। तो आप ध्यान रखेंगे उस केस में हमारा जो आंसर ऑप्शन आएगा दैट इज स्प्रेड, फैलाना होता है, फैलाना नहीं होगा। पुश, जब आप जाते हो ना कहीं पर भी, जैसे आपने देखा होगा कि आप मार्केट में जाते होंगे, शॉप्स पे लिखा रहता है, एक तरफ पुल लिखा होता है जो आपको अपनी ओर खींचता है और एक पुश होता है जब आप धकेलने का काम करते हो। तो यहाँ पर आप बात कर रहे हो किसी भी चीज़ को पैक करने की, तो पैक करने के लिए पुश या फिर पुट ऑन नहीं आएगा, दैट इज स्क्वीज इन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट की बच्चों बात करें तो नेक्स्ट आता है कि the smart packer doesn't dash what if I needed category of stuff, कि वो कभी भी इस तरह की चीज़ों पर नहीं होता। जो स्मार्ट पैकर होते हैं वो इस तरह की चीज़ों पर कभी भी ड्वेल नहीं करते। ठीक है, लिव ऑन होता है जहां जीने की बात हो रही है, स्टे समझते हो ना, ठहरना, थिंक मतलब सोचना। So we can easily eliminate remaining three options. Next आते हैं, आफ्टर दैट उसने बोला the singular reason, the singular reason junk lands in dash suitcase. The singular reason junk dash in dash suitcase. तो जब हम किसी एक पर्टिकुलर उसकी बात करते हैं तो उस केस में हम मोस्ट, वन या फिर मैनी की बात नहीं करेंगे, बिकॉज मैनी इसलिए नहीं आ सकता, सूट केस है, सूट केसेस नहीं है। ठीक है, और वन का यूज इसलिए नहीं होगा बिकॉज हम बहुत उसमें से एक की बात कर रहे हैं, that is the will be used, the will be used. चलेगा, नेक्स्ट आते हैं। It is a magical sight, कहीं ना कहीं एक ऐसी साइट है जो मैजिक को दिखाती है। Just as the light begins to vanish, कहीं ना कहीं लाइट शुरू हुई उसको क्या करने के लिए, खत्म करने के लिए। And thousand of tiny penguins waddle dash the surf on an island in south eastern Australia.
तो जब हमने बात करी है कि आउट ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया से वो थाउजेंड्स ऑफ टीनी जो पेंगुइन्स हैं, जैसे ही लाइट शुरू तो वो ख़त्म होने की बात हो रही है और ख़त्म तभी होंगे जब वो वहाँ से निकल जाएंगे। That is out of, that is out of, out of is the correct one. Next आते हैं, आफ्टर that उसने बोला कि Eastern Australia then dash the beach and along well worn paths toward. अब वहां पर वो मूव आउट होंगे, मूव अप होंगे, मूव्स ऑन होंगे या फिर मूव्ड टू होंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी, हम पेंगुइन्स की बात कर रहे हैं, पेंगुइन्स की बात कर रहे हैं। तो पेंगुइन्स जब वहां से होंगे, निकलने की बात करेंगे तो वो क्या करेंगे, मूव अप करेंगे। क्या करेंगे, मूव अप करेंगे। मूव ऑन, मूव्स तो आ ही नहीं सकता, मूव्ड भी नहीं आ सकता, पास्ट है, और मूव के साथ आउट नहीं आएगा, that is move up. Next आते बच्चों, अगर हम बात करें beach and along well worn paths towards dash, तो वो कहीं ना कहीं उसकी ओर लेके जा रहे हैं। अब दीज होगा, देयर होगा, तो जब हम एक से ज़्यादा की बात करते हैं तो एक से ज़्यादा के केस में मैंने आपको बताया था लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, एनिमल हो या थिंग्स हो, आप हर केस में यूज करेंगे दे। और दे के अकॉर्डिंग हम लोग जब भी लिविंग हो या नॉन लिविंग, एक से ज़्यादा के केस में आप दे का यूज़ करते हैं। एंड they के अकॉर्डिंग हम क्या यूज़ करेंगे, देयर। दे के अकॉर्डिंग हम बच्चों क्या यूज़ करेंगे, their. We can easily eliminate remaining those, these and this. चलेगा, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट की बात करें बच्चों तो नेक्स्ट आता है the penguin parade has been a major attraction since the nineteen twenties. जो पेंगुइन परेड होती है वो हमेशा से एक अट्रैक्शन रहा है 1920 से। When tourists dash by torch light to view the nightly dash. तो जो टूरिस्ट हैं, टूरिस्ट में क्या लग रहा है, एस। टूरिस्ट में क्या लग रहा है, एस। तो एस के अकॉर्डिंग आप बच्चे बताओ जरा मुझे क्या यूज होगा। एस के अकॉर्डिंग आप बच्चे बताओ जरा क्या यूज होगा। तो यानी कि हमें क्लियर है कि हम वॉज का यूज नहीं करेंगे, किसका यूज करेंगे, वर का। किसका यूज करेंगे, वर का। और बाय टॉर्च लाइट बता रहा है आपका पैसिव वॉइस, और जब भी सेंटेंस पैसिव में होगा तो वहां पे वॉज और वर के साथ आता है वर्ब की थर्ड फॉर्म। वॉज वर अपने साथ दो तरह की वर्ब को लेकर आता है, वॉज और वर अपने साथ दो तरह की वर्ब को लेकर आता है, एक तो आईएनजी फॉर्म को लेकर आता है और एक थर्ड फॉर्म को लेकर आता है। एक आईएनजी फॉर्म को और एक थर्ड फॉर्म को। आपको ध्यान रखना है कि आईएनजी फॉर्म तब आती है जब आप एक्टिव में बात करते हैं, जैसे ही आप पैसिव देखेंगे तो आप यूज करेंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसी के बेसिस पे आप लगाएंगे वर लेड। क्या लगाएंगे, were led is the correct one, were led is the correct one. इतना क्लियर है सभी को। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट की बात करें बच्चों, आफ्टर दैट उसने बोला कि जो व्यू होता है टॉर्च लाइट के द्वारा, the nightly dash the birds, और जब वहां पर बर्ड्स क्या होती हैं, पहुंचने का काम करती हैं, तो जहां पहुंचने की बात होगी दैट इज अराइवल। क्या होगा? Arrival. Shining off, playing off and loaded नहीं होगा, तो वहां पर क्या होगी? दैट इज अराइवल, पहुंचेंगी। तो उसी टॉर्च लाइट से वो उस व्यू को देखते हैं लोग, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, the world smallest penguin bred with adults that 13 inches tall, 13 inches tall. तो अब यहाँ पर एवरेजेस आएगा, एवरेज आएगा, एवरेजिंग आएगा या एवरेज्ड आएगा। एवरेजेस और एवरेज यूज होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में, टेंस के अंदर, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम 13 इंचेस टॉल की बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम 13 इंचेस टॉल की बात कर रहे हैं, और जो 13 इंचेस टॉल को बताने का काम करेगा जिसको एडजेक्टिव बोलते हैं, तो उस केस में हम ये यूज करते हैं आईएनजी, आईएनजी का यूज करेंगे उस केस में हम प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज करेंगे, हम एवरेज वर्ड का यूज नहीं करेंगे। इतना क्लियर हो गया आप सभी को? चलेगा, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट की बात करें, उसने बोला है for much of that time the penguins, for much of that time the penguins lived dash the residents of a housing development. जो बहुत सारे समय ऐसा होता है, बहुत सारे ऐसे समय होता है जो पेंगुइन्स हैं वो रहती हैं the resident of a housing development के उसमें, ठीक है। तो जब आप दो से ज़्यादा की बात करते हैं, विद इन आता है जब आप चीज़ों को सेकंड्स में कर रहे हैं, एक बहुत ही शॉर्ट टाइम में कर रहे हैं, तो वहाँ विद इन आता है, तो विद इन का यूज़ नहीं होगा हम टाइम पीरियड की। एंड टुवर्ड्स किसी चीज़ की और जाने की बात हो रही है। अब बिटवीन और अमंग की बात करें तो बिटवीन का यूज़ होता है जब आप दो की बात करते हैं, फॉर टू पर्सन और थिंग्स। जब भी आप बच्चे दो लोगों की बात करें या दो चीज़ों की बात करें तो वहाँ बिटवीन आता है। लेकिन जहाँ भी मोर देन टू का केस होगा, जहाँ भी मोर देन टू का केस होगा, no definite number is given, कोई भी डेफिनेट नंबर आपको दिया हुआ नहीं होगा। मोर देन टू पर्सन्स और things, more than two persons और थिंग्स, और कोई भी डेफिनेट नंबर दिया हुआ नहीं होगा, तो उस केस में आप अमंग लगाएंगे और उसी के बेसिस पे आपका आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा। उस केस में आप अमंग लगाएंगे और उसी के बेसिस पे आपका आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं बच्चों, नेक्स्ट की बात करें, अब आफ्टर दैट उसने बोला है कि the resident of housing development in tight proximity to cars and pets, the penguins numbers fell dash, but in 1985 the state government decided to buy. Penguins जो नंबर्स हैं वो कहीं ना कहीं बहुत तेजी से, ठीक है, गिरे हैं। तो यानी कि जब बहुत तेजी से बहुत बुरी तरह से गिरने की बात होगी, दैट इज ड्रेस्टिकली, ठीक है, that is first is the correct one, first is the correct one. Next आते हैं, but in 1985, but in 1985 The state government decided to buy dash piece of property on the peninsula and return the land to the penguins. कि 1985 में जैसे उन्होंने देखा कि उसके नंबर्स गिर रहे हैं, तो उन्होंने क्या डिसाइड किया स्टेट गवर्नमेंट ने कि वो खरीदेगी जितने भी प्रॉपर्टी है वो सारी प्रॉपर्टी को पेनिनसुला की, और वो रिटर्न कर दी जाएगी पेंगुइन्स को। तो सारी प्रॉपर्टी की बात होगी तो सारी का मतलब हो जाएगा that is all, any, each या फिर सम का यूज नहीं होगा। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट की बात करें बच्चों, अब आफ्टर that उसने बोला return the land to the penguins and today there are about thirty one thousand, today there are about thirty one thousand penguins dash on the peninsula. आज कितनी है, इकतीस हजार पेंगुइन्स हैं dash on the peninsula from up from twelve thousand in the nineteen eighties. अब ये पेंगुइन्स किस चीज की हैं, यानी कि पेंगुइन्स नहीं, ये कहीं ना कहीं थर्टी वन थाउजेंड पेंगुइन्स ब्रीडिंग है, ठीक है। प्रॉपरलिंग, प्रोसीडिंग, प्रिपेयरिंग नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या यूज होगा, ब्रीडिंग यूज होगा। That is जो पेंगुइन्स ब्रीडिंग है वो पेनिनसुला के अंदर कहीं ना कहीं लगभग बारह हजार है, ठीक है। अभी कितनी है, थर्टी वन थाउजेंड, और नाइनटीन एटीज़ में कितनी थी, ट्वेल्व थाउजेंड, तो अब हो चुकी है इकतीस हजार, क्योंकि उन्होंने क्या करा, उसको रिटर्न कर दिया पेंगुइन्स को वो सारा लैंड खरीद कर, और उसी की वजह से आज लगभग इकतीस हजार पेंगुइन्स ब्रीडिंग वहाँ पर हैं, ठीक है। तो इसके बेसिस पे हमारा आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ। I hope आप सभी को स्टूडेंट्स को क्लियर हो गया होगा पॉइंट, और रेगुलर बेसिस पे क्लासेस लेते रहो आप बच्चे। बाकी जिन स्टूडेंट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सभी बच्चे ज़रूर सब्सक्राइब कर ले चैनल को। और बाकी जो भी क्लासेस आपको लाइव क्लासेस आपकी रेगुलर रहती है मंडे टू फ्राइडे फाइव फिफ्टीन, तो आप उसको रेगुलर अटेंड करो और लग के तैयारी करो, ठीक है। और सिलेक्शन लो आप सभी बच्चे। और ये मैं भी चाहती हूँ, SSC bullet भी चाहता है। और जिन स्टूडेंट को क्लासेस अच्छी लगती हैं वो सभी बच्चे, जिन स्टूडेंट को क्लासेस अच्छी लगती हैं वो सभी बच्चे क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ लाइक भी कर दिया करो वीडियो को, और शेयर भी कर दिया करो ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट क्लासेस ले सकें। और बाकी करेंगे बच्चों नेक्स्ट क्लास में। So thank you student for this session, बाकी करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में।